नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यट्यूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 सितंबर से 13 सितंबर तूला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों अब दुस्मनों का खात्म होने वाला है जहां दोस्तों अब आप सभी को बता दें क आपके जीवन काल में आने वाले चार से पांच दिनों के अंदर बहुती बड़ा बदलाब देखने को मिलेगा जहां दोस्तों आने वाले पांच दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में भगवान सनेदेप के आसिंग किरपा द्रिष्टी बनने वाली है जिनके कारण दोस्तों यह समय सारे अंधियारा खत्म होने वाले हैं अब आपके जीवन में भगवान सनेदेब के आशिरवात से रोसनी का दीपक जलेगा जिनसे दोस्तों आप सभी का जीवन पूरी तरह से उज्जवल होने वाले हैं आपके जीवन पूरी तरह से बदलने वाले हैं, जहां दोस्तों ऐसे मौके को आप बिल्कूल हाथ से जाने न दें, क्योंकि दोस्तों ऐसे मौके बहुत ही कम लोगों को मिलते हैं, जहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप बहुत ही अच्छे नसीब वाले हैं, तभी भगवान सन्य देव आने वाले पांच दिनों के अंदर आपको देने वाले हैं। जिहां दोस्तों आने वाले पांच दिनों में आप अपने जीवन काल में बहुत सारे लाब के मोके खोलेंगें। और दोस्तों ऐसे महत्वपन विश्यों को सही तरीके से उप्यूग करें हर कारियों में आप विश्य सापधाने रखकर ही आप कार करें इसे दोस्तों भगवान संदेव का जो किरपा है जो द्रिश्टी है आप सभी के जीवन काल में बहुत ही महत्वपन रहेगी और यूही किरपा आप सभी के जीवन काल में बरसती रहेंगे तो दोस्तों इन सभी के लिए आपको इन पांच दिनों के अंदर कुछ विश्यस बातों को ध्यान रखना होगा तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि भगवान संदेव का किरपा आप सभी के जीवन काल पर है तो दोस्तों आप बेटे बेटे हर कारे को प्राफ कर लेंगे नहीं दोस्तों आप सभी को बता दें कि पिछले समय में आपके कारे को विगारने वाले कुछ लोग थे और दोस्तों यसे में भी आपके कारे को धोस्त करने वाले कुछ लोग है तो दोस्तों इसे में भलाई है कि अपने हाथों में ही सावधानिया रखें उन लोगों से आप बच कर रहे हैं तो दोस्तों इसे में कौन सी विशेश सावधानिया है इन सभी के बारे में विस्तार से बात करेंगे बहुति कहरी तरीकी से ग्रह गोचर पर आधारित है और दोस्तों आप सभी के लिए जाना बहुत ही जरूरी है इसलिए दोस्तों इसे अंतर तक जरूर देखें उसे पाले दोस्तों जो भागवान सने देप के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों एक लाइ प्रेश करके और पर श्रैट कर लें तो आए दोस्तों बात करते हैं सुरुवात करते हैं क्रिश्न जी की एक अच्छे ग्यान से एक अच्छे वीचार से जो कि दोस्तों आपको इंद्र में एक इक्षा सकती जागरित करेगी कि दोस्तों एक भक्त थे उन्हें 20 साल तक लगातार भगवत गीताजी का पाठ किया अंत में भगवान ने उनकी परिक्षा लेते हुए कहा अरे भक्त तु सोचता है कि मैं तेरे गीता से खुस हो गया हूँ ये तेरा वहम है मैं तेरे पाठ से बिल्कुर भी प्रस नहीं हुआ जैसे भक्त ने सुना तो वो नाचने लगा और जूमने लगा भगवान ने कहा कि अरे मैंने कहा कि मैंने तो तेरे पाठ से खुस नहीं हुआ हूँ और तू नाच रहा है, वो वाक्त बोला कि भगवान आप खुस हो या ना हो, ये बात मुझे नहीं पता, लेकिन मैं तो इसलिए खुस हूँ कि आपने मेरा पाट को कम से कम सुना तो, इसलिए मैं नाच रहा हूँ, जिहां दोस्तों, गर आप हमारे इन बातों से शामत हैं, त तो चलिए शुरू करते हैं, तो आज दोस्तों इसलिए के साथ बात करते हैं कि भगवान सनेदेव के आसिरवा से ये पांच दिनों के अंदर में, आपके जीवन काल में आपके आने वाले पर तेक छेतर में क्या-क्या सुदार होंगे, क्या-क्या चमतकार करने वाले हैं, तो चलिए विस्तार से बात करते हैं, तो आप अपना लक्ष हासिल करने के लिए भरपूर महनत करें, आपको उचित परना मिलने वाले हैं, अपने कर्म पर विश्वास रखना और आसावादी रहना आपकी तरकी में और अधिक साहिक रहेगा, नोई लोग के मारदर्सन में मन चाहा काम पूरा होगा, सिर्दिल की वज़ा दिमाग से फेच ले ले हैं, विवाँ को किसी प्रोजेक्ट में शफलता मिलने पर खुशी मिलेगी, दिन चारह को विवस्तित रखने से बहतर नतीजे मिलेंगे, पिछले गलतियों के सवक लेकर वरतमान को बहतर बनाने का प्रयास होगा, तथा आप उचित आत्म विश्वास के साथ साथ एक नई सुरुवात करेंगे, खुद को भानात्मा रूप से भी मजबुत महशूष करेंगे, घर की गतिवेदियों और देखभाल में दिन का काफी समय वेतित हो जाएगा, और फॉन कॉल और मिल दवारा को खुशी से नाचने लगेंगे, या दोस्तों खुश खबरी शिर्शनी देव का आशिरवाद होगा, जिसके वज़े से आप बहुत ही सकारतमक और जावान महशूष करेंगे, दोस्तों आपका गिरे सिति बहुत ही सकारतमक बनी हुए है, आप अपने चामता और योगता से क किसी मुश्किल कार को पूरा करने में समक्ष भी रहेंगे, तनाप जिसे इस्तियों से दूर रहें और परवारी के साथ भी समय वितित करें, कार परनाली में वैसा ही कार परनाली में कुछ सुधार करने की जोरत है, रुका हुआ पैसा आपस मिलने से काम आसान हो जाएगा, तो दिन बहुत ही अच्छा है, साथ ही अपनी वैबसाइक पार्टियों को भी हैल्फ लें, नोकरी में अधिकारियों के साथ समन्द मधूर बने रहेंगे, वैबसाइक गति विदियां में अपनी उपसिती और मेहनत दोनों को ही बढ़ाना होगा, क्योंकि कुछ चनुतियां आशक्ती है, सेहर और तेजी म समन्द में बदल सकती है, यह समय घर परिवार के साथ बेतित करने से खुसी और सुकुन मिलेगा, इसे आप से समन्द में मधूरता आएगी, मैं दोस्ता आपके स्वास्त के बारें बात कर लें, तो मौसम की वज़े से खासी जुकाम और बदन दर्द की समश्या रहेगी, स दोस्तों, नया के देवता सनी जितनी जल्दी नाराज होते हैं, उतनी ही जल्दीवा प्रशन भी हो जाते हैं, हालाकि सनी देव हमेशा कर्मों के आधार पर ही सुब असुब फल देते हैं, अगर आपके भी कुंडिली में सनी दोस है तो दोस्तों, और आपको जीवन में त एक एक टूगड़ा फेंक दें इसे दोस्तों यह टोड का आवसे चमतकार करेंगे वे दोस्ता बात करतो का भागे साली रंग और भागे साली अंक क्या है।